Hi friends, good morning, welcome to ixamBee. I hope आप सब अच्छे हैं and you are preparing well for examination. शुरू करते हैं आज का हमारा Current Affairs जो कि है 14 June 2023। सो, सबसे पहला news आज जो हम देखेंगे वो है Anjadip. देखो ये Anjadip क्या है, ये Anjadip नाम आपको याद हो जाना चाहिए because it's an anti submarine warfare. ठीक है, anti submarine warfare shallow water craft. ये किसने बिल्ड किया है इसको? इसको कोलकाता बेस्ड जो garden reach ship, ship builders and engineer हैं, जिसको जी आर एस ई बोलते हैं, उन्होंने ये बनाया है। तो बहुत साल पहले अप्रैल 2019 में मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस और जी आर एस ई के बीच में एक एम ओ यू हुआ था, जिसमें ये बताया गया था 8 शिप्स इंडियन नेवी के लिए जी आर एस ई बना के देगी from time to time, and this is one of it. ठीक है, तो नाम क्या है? Anjadip. ये आपको याद करना होगा। What is it? It's an anti submarine warfare, warfare shallow watercraft. ठीक है, चलो बढ़ेंगे आगे नेक्स्ट news में, वो है PLI Course Correction. तो देखो पीएलआई कब लॉन्च हुआ था? पीएलआई मार्च महीने के 2020 में लॉन्च हुआ था। ठीक है, मतलब बातचीत तो 2021 से चल रहा था, सॉरी उससे पहले से चल रहा था, बट ये लॉन्च 2020 में हुआ था। तो अब यहाँ पे देखने वाली बात ये है, देखो पीएलआई जब इनिशियल लॉन्च हुआ था तो उसमें सिर्फ कुछ सेक्टर्स थे, धीरे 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 पीएलआई में सेक्टर्स बढ़ते गए। आज के दिन में कितने हैं? टोटल 14 सेक्टर्स है पीएलआई में, प्रोडक्शन लिंक्ड Scheme में। लेकिन इन 14 सेक्टर में से एक सेक्टर ऐसा है जिसमें ग्रोथ बहुत ही कम है, जो अभी हमने 2 दिन पहले देखा भी था, वो है स्टील इंडस्ट्री। तो अब इसमें जो news है कि कुछ इंडस्ट्रीज ऐसे हैं, मतलब ये 14 में से 6 इंडस्ट्रीज ऐसे हैं जिसमें ग्रोथ बहुत ही कम है, मतलब पीएलआई का इंसेंटिव अभी तक उसमें क्लेम नहीं किया गया है, जिसका मतलब उसमें ग्रोथ जो है वो बहुत स्लो है। सबसे पहला है स्टील, उसके बाद textile, battery, white good, solar photovoltaic and automotive. ये सारे सेक्टर्स पे अभी भी इंसेंटिव को देना गवर्नमेंट के एंड से बाकी है, मतलब ये क्लेम ही नहीं हुआ है। तो इंसेंटिव अगर क्लेम नहीं हुआ है तो सीधा सिंपल बात है, जो मैन्युफैक्चरर्स है वो भी बड़े लेवल पे काम नहीं कर रहे, मतलब बड़े लेवल पे इन द सेंस पीएलआई में आके लेवल पे काम नहीं कर रहे हैं, राइट? बिकॉज अगर वो काम कर रहे होते वो इंसेंटिव क्लेम कर लेते, सिंपल। तो यहाँ पे अभी जो मिनिस्ट्री कंसर्न्ड है वो ये देख रही है कि क्या कोर्स करेक्शन की रिक्वायरमेंट है। जो डी पी आई आई टी है, department of promotion of industry and internal trade, जो कि ministry of commerce and industry, जिसके पीयूष गोयल मिनिस्टर हैं, उस मिनिस्ट्री के अंडर में आता है। तो वो मिनिस्ट्री ये सभी चीज़ों को देख रहा है एंड ये देख रहा है कि whether it's needs a course correction. मतलब हो सकता है पॉलिसी में कुछ ऐसा है जिस वजह से मैन्युफैक्चरर रिलेक्टेंट हो इंसेंटिव को क्लेम करके आगे काम करने में। तो वो सारा चीज़ आइडेंटिफाई किया जा रहा है। आइडेंटिफाई करने के बाद you know it would be fixed, this is what the ministry has said. तो ये तो था एज एन इन्फॉर्मेशन, लेकिन कई बार ऐसे news जो इन्फॉर्मेशनल होते हैं उन्हें हम मिस कर देते हैं बिकॉज इसमें से कुछ क्वेश्चन शायद नहीं आएंगे।
लेकिन उस news में कवर्ड कुछ इंपॉर्टेंट डेटा को हम ये भी मिस कर देते हैं, मतलब हम उसके साथ में मिस कर देते हैं, बट सवाल तो वहाँ से बनेगा। देखो 2023 22-23 का डेटा, मतलब फाइनेंशियल 23 का जो डेटा है, जो पीएलआई है, इसमें रुपीज़ 3420 करोड़ रुपीज़ का क्लेम हुआ है, of which the government paid 2874 crore, right. तो 3420 करोड़ क्लेम हुआ है, गवर्नमेंट ने अब तक की कितना पे कर दिया है, 2874 crore to the beneficiaries in the 8 sector, ठीक है। 8 सेक्टर पे पेमेंट हुआ है, लेकिन ये 6 सेक्टर में अभी तक नहीं हुआ है। समझ में आ गया कनेक्शन क्या है? यस, 1.4% of the 1.9 trillion allocated for 5 years towards this scheme has been paid by the government as incentive. 1.97 trillion जो एलोकेटेड है उसका वो एक 1.4% ऑलरेडी पेड है। तो देखो ये था इंपॉर्टेंट डेटा कि 8 सेक्टर ने क्लेम कर लिया है, 3420 करोड़ रुपीस का पीएलआई है, जिसमें से जो है गवर्नमेंट ने 2874 करोड़ पे कर दिया है। बढ़ते आगे नेक्स्ट news में, वो है SAT stay IRDAI order. तो देखो सैट कौन है, एक एपेलेट ट्राइब्यूनल है जिसको बोलते हैं सिक्योरिटी एपेलेट ट्राइब्यूनल। तो अभी हमने कुछ दिन पहले एक news देखा था जिसमें ये देखा था कि जो सहारा ग्रुप है, Sahara life, Sahara India life insurance, इनके सारे पॉलिसीज को कौन टेक ओवर करेगा, एसबीआई लाइफ, ठीक है, एसबीआई लाइफ टेक ओवर करेगा। लेकिन जो सिक्योरिटी एपेलेट ट्राइब्यूनल है, इन्होंने इंश्योरेंस रेगुलेटर मतलब जो आईआरडीएआई है, इनके इस डिसीजन को क्या कर दिया है, स्टे लगा दिया है इनके डिसीजन को, मतलब ये डिसीजन अभी अमल नहीं किया जाएगा, दिस विल बी डिलेड, ठीक है। The appellate authority said that 5 years since the IRDAI decision to transfer policy of Sahara Life to ICICI Prudential was set aside. No step were taken by the insurance regulator to transfer policies and a decision was taken to select SBI Life was taken without granting a hearing to Sahara Life. ये था appellate tribunal का कहना कि पहले तो आपने बताया कि ICICI Prudential Life take over करेगा, लेकिन उसके रिगार्डिंग आपने ऐसा कुछ किया नहीं है। उसके बाद आपने डिसीजन ले लिया कि एसबीआई लाइफ को ट्रांसफ़र करना है, लेकिन आपने तो सहारा लाइफ को सुना ही नहीं है। तो ये था एपेलेट ट्राइब्यूनल का कहना, right. So sometimes it happens कि जो रेगुलेटर हैं उनके डिसीजन को भी ओवरटर्न कर देती है सेट। अब it is up to the you know next hearing, जहाँ पे ये चीज़ क्लियर होगा कि और क्या होने वाला है आगे। ठीक है, चलो बढ़ेंगे आगे। आई होप ये news आपको क्लियर हो गया है। बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट news में, वो है Stay Now Pay Later. देखो यहाँ से एक सिंपल सवाल ब-, बनेगा तो वो सिंपल चीज़ ही पढ़ो, कॉम्प्लेक्सिटीज में नहीं जाना है। आपको सीधा सीधा पूछेगा कि कौन सा hospitality firm Stay Now Pay Later Indian travellers के लिए लॉन्च किया है। सीधा सीधा है, hospitality firm OYO has done it. ठीक है, जिसके फाउंडर रितेश अग्रवाल है, उस वो जो ओआईओ है, ओआईओ ने ये काम किया है कि Stay Now Pay Later program that will give Indian traveller flexibility in planning their summer travels. ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट news था ये। आ, इसमें से सीधा सीधा यही सवाल बनेगा कि कौन से कंपनी ने किया है। बढ़ते आगे नेक्स्ट news में, वो है State Borrowings. तो देखो जो State Borrowings होता है वो स्टेट डेवलपमेंट लोन्स के थ्रू होता है, which is a government security, right, लेकिन ये स्टेट का होता है। तो जो मार्केट बोरोइंग है टोटल 11 स्टेट ने अब तक का किया है। इस वीक में उन्होंने 22,500 करोड़, 22,500 करोड़ थ्रू बॉन्ड्स उठाए हैं, राइट। 62% हायर है ये as indicated rupees 13,900 crore. Indication क्या था कि वो 13,900 करोड़ उठाएगी, लेकिन वो उसका 62% हायर उन्होंने उठाया 22,500 करोड़। जो चार स्टेट है वो 10 साल के बॉन्ड को इशू किए हैं टू रेस 3,000 करोड़। तमिलनाडु ने 2,000 करोड़ रेस किया, हरियाणा ने 750, नागालैंड ने 150 करोड़ एंड गोवा ने 100 करोड़। ठीक है, महाराष्ट्र हाईएस्ट अमाउंट रेस किया है रुपीज़ 5,000 करोड़, जिसमें 2,500 करोड़ का 8 साल का बॉन्ड है एंड बाकी 9 ईयर का पेपर है, राइट। ये आपको याद करना होगा। तमिलनाडु ने रेस किया कितना, 4,000 करोड़। ठीक है, चलो बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट news में। बाकी देखो ये स्टेट्स का नाम आपको याद नहीं करना होगा, not required at all, but हाँ ये ओवरऑल आपको पता होना चाहिए। बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट news में, वो है Athi Uttam. तो देखो जो जीएसआई का geological survey of India training institute, GSI का जो ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है जीएसआईटीआई, ये हैदराबाद में लोकेटेड है एंड इनको एक एक्रीडेशन मिला है। एक्रीडेशन का नाम है Athi Uttam, तो ये आपको ध्यान में देना होगा। ठीक है, ये मिनिस्ट्री ऑफ माइंस के अंडर में आता है, इनको अवार्ड दिया गया है national accreditation board of education and training NABET, इन्होंने इनको एक्रीडेशन दिया है Athi Uttam का। ये आपको याद करना होगा, जो 1976 में सेटअप हुआ है जीएसआईटीआई। ये कहाँ पे है? हैदराबाद में है एंड इसका 6 रीजनल ट्रेनिंग सेंटर्स है। कितना है?
6 रीजनल ट्रेनिंग सेंटर। बढ़ते आगे news, नेक्स्ट news में, वो है क्लास डी मेडिकल डिवाइसेस। ठीक है, तो देखो ये जो क्लास डी मेडिकल डिवाइसेस है ये किसने डेवलप किया, सीधा सिंपल एक छोटा सा सवाल बन सकता है, बिकॉज देखो ये आ, बहुत डीप में इसको नहीं आ, पूछा जाएगा, सिंपल सवाल बन सकता है कि किसने किया है। तो देखो first indigenously developed animal derived tissue engineering scaffold for healing skin wound in minimum scarring. तो ये किसने किया है? आ, देखो ये Shri Chitra Tirunal Institute of Medical Science and Technology, an autonomous institution under the Department of Science and Technology, became the first institution in the country to develop Class D medical devices that satisfy all statutory requirement of the Central Drug Standard Control Organization, Government of India. तो बस आप इसका नाम याद रखो क्योंकि ये पूछा जा सकता है। That's it. With this we are done for the day. Let's meet tomorrow morning once again. Till then, unfold your potential and all the best for all the exams that you're preparing. And always remember, ixamBee helps you prepare 50% faster.